गुड मॉर्निंग एवरीवन, मेरा नाम है रिडम बेलिक और आप देख रहे हैं bellicrobotics. तो आज की इस वीडियो में हम देखने वाले Data Integration क्या होता है। तो पहले तो Data Integration नाम से बता रहा है कि Data Integration का मतलब होता है कि डेटा को इंटीग्रेट करना, मतलब डेटा को जोड़ना, ठीक है। अब इस डेटा को कैसे जोड़ते हैं वो देखें हम पूरी आगे पूरी इस वीडियो में। ये डेटा प्री प्रोसेसिंग की मेरी दूसरी वीडियो है। पहले हमने वीडियो बनाई डेटा क्लीनिंग कैसे करते हैं, अब हम बनाएंगे Data Integration कैसे करते हैं, फिर हम देखें डेटा ट्रांसफॉर्मेशन कैसे करते हैं। ट्रांसफॉर्मेशन की वीडियो आएगी तीन तीन क्यों आएगी, क्योंकि लाइक ट्रांसफॉर्मेशन है बड़ा टॉपिक, हम एक एक टॉपिक को अप्लाई करेंगे। Integration एक थ्योरेटिकल वीडियो है, इसमें तुम्हें जुपिटर नोटबुक की जरूरत नहीं है, पर ट्रांसफॉर्मेशन और क्लीनिंग के लिए तुम्हें जरूरत है, रिडक्शन के लिए भी और डिस्क्रिटाइजेशन के लिए भी, क्योंकि हम अप्लाई करेंगे, क्योंकि जब तक अप्लाई नहीं करेंगे तो नौकरी कैसे मिलेगी। तो without wasting our time much more, let's dive into the video. Okay, सबसे पहले आता है definition. Data integration is process of combining data from different source to provide unified view. Okay, इसका क्या मतलब, यूनिफाइड व्यू का मतलब है कि यूनिफाइड व्यू हम कहेंगे कि इस लाइक डेटा हमारा बहुत सारे सोर्सेज से आया, जैसे क्या बोलते हैं पीडीएफ फाइल से आ गया, डॉक्यूमेंट फाइल से आ गया, क्लाउड से आ गया, आरडीबीएमएस से आ गया, और अलग डीबीएमएस सॉफ्टवेयर से आ गया, एसएपी से आ गया, उससे आया एक जगह, हमने कलेक्ट करा, ट्रांसफॉर्म करा और उसको एक जैसा कर दिया कि पूरा डेटा दिख रहा है एक जैसा ही है। मतलब कि जैसे तुम अगर तेल में पानी मिला दो तो अलग अलग दिखता है, पर अगर पानी में तुम दूध मिला दो तो सेम एक जैसा हो गया, दिख रहा है सेम है, बिल्कुल परफेक्ट इक्वल हो गया पूरा, ठीक है। तो सेम यूनिफाइड व्यूज में हम पूरा डेटा को एक साथ कलेक्ट कर लेते हैं और एक ऑर्डर में कर लेते हैं। ओके, सो ये डेफिनेशन तुम कॉपी में लिख लो और एग्जाम में लिखाना और इंटरव्यू में बोल लेना, तुम्हारा क्वेश्चन निकल जाएगा। Data Integration से पहले हमें तीन चीजें सीखनी पड़ेगी। पहली एक्सट्रैक्शन। एक्सट्रैक्शन है मतलब एक्सट्रैक्ट करना, मतलब डेटा को कहीं से फेच करना। मेरे बहुत सारे डेटा सोर्सेज हैं, उनसे डेटा फेच कर रहा हूँ, तो ये ये मतलब है एक्सट्रैक्शन का। बस इसमें हम एक्सट्रैक्ट ऐसे ही नहीं कर लेंगे, थोड़े वैलिडेशन रूल्स लगेंगे कि डेटा कंप्लीट है या नहीं, डेटा इंटीग्रेट मतलब फॉरेन की और प्राइमरी की सही से काम कर रही है या नहीं कर रही है, और डुप्लीकेट है या नहीं, मतलब डेटा क्लीनिंग का काम होगा यहाँ पे बेसिकली एक्सट्रैक्ट करते हुए, ठीक है। उसके आएगा ट्रांसफॉर्म। ट्रांसफॉर्म वही कि दूध और पानी बिल्कुल सेम कंसिस्टेंसी में होनी चाहिए, ऐसा नहीं कि दूध अलग दिख रहा है पानी अलग दिख रहा है, नहीं, बिल्कुल एक। और ऐसा भी नहीं कि अपनी मर्जी से, नहीं, जिसमें जैसे हमारे पतीले को चाहिए दूध पानी की फॉर्म में, लिक्विड फॉर्म में, ठीक है। अगर तुम उसको भाप बना के पतीले में डालो नहीं काम करेगा। सेम हमें उस फॉर्म में ट्रांसफॉर्मेशन चाहिए कि लाइक उस फॉर्म में ट्रांसफॉर्म करके लाओ जो हमारा मॉडल या हमारा एनालिसिस सॉफ्टवेयर प्रोसेस कर सके। इसके बाद जब हमारा डेटा हमने कलेक्ट कर लिया, ट्रांसफॉर्म कर लिया, लास्ट में आया लोड, तो हम उस प्रोसेस डेटा को लोड करेंगे अपने बड़े डेटाबेस में। तो ये तीन चीजें समझ में आ गई, एक्सट्रैक्ट, ट्रांसफॉर्म एंड लोड। बस तुम्हें पूरी वीडियो आ गई। अब ये चीजों के बाद पूरी वीडियो घूमेगी। चलो Data Integration में हम क्या करते हैं, बहुत सारे सॉफ्टवेयर्स है, बहुत सारी जगह से डेटा आया। ये पांच चीजों में पांच स्टेप्स है, ETL, ELT, stream, application integration, data virtualization. Steps बोल दिया मैंने, बट ये पांच मतलब इन पांचों में से कोई भी एक, एक चीज अप्लाई करो और किसी इसमें स्टोर कर लो, मतलब किसी भी क्लाउड या डेटाबेस में, तुम्हारा Data Integration का स्टेप खत्म। तीन स्टेप है, यहाँ से लो, इनमें से किसी लाइक कंसेप्ट को फॉलो करो और मतलब डे, Data Integration के तुम इसको वो कह सकते हो, टाइप्स तो नहीं कहोगे, हाँ टाइप्स ही कह सकते हो। ये टाइप्स है कि इट इन इतने लाइक स्ट्रक्चर्स या टाइप्स है, जिन methods है, Data Integration के methods है, टाइप भी नहीं कहोगे, ये methods है, ठीक है। तो पांच मेथड है Data Integration के। सॉरी मुझे वर्ड याद नहीं आता तो मैंने बहुत सारे वर्ड बोल लिए, पर मेथड कहेंगे ना, ठीक है। ये अलग अलग डेटा को इन पांच मेथड को अब में से एक मेथड अप्लाई करके एक जगह अप्लाई करने को, मतलब एक जगह लाने को कहते हैं Data Integration. तो अब Data Integration का पहला टाइप होता है ETL। ETL का फुल फॉर्म होती है एक्सट्रैक्ट ट्रांसफॉर्म लोड। अभी तो इस ECR हो जाएगा कि ETL होता है एक्सट्रैक्ट ट्रांसफॉर्म लोड। अब ये कैसे होता है, क्या होता है, वो देखिए हम अगली स्लाइड में, ये वाली स्लाइड में। चलो ठीक है, ETL प्रोसेस हमारा पहला प्रोसेस है। इसमें हम क्या करेंगे, ETL मतलब एक्सट्रैक्ट। बहुत सारे डेटाबेस हैं यहाँ पर अलग अलग, ठीक है। इनसे हमने एक्सट्रैक्ट किया डेटा और आता है यहाँ स्टैगिंग एरिया। स्टैगिंग एरिया में हम ट्रांसफॉर्म करते हैं डेटा को, मतलब चलो बिल्कुल बेसिक्स, ठीक है। हमारे पे एक डेटाबेस है बहुत बड़ा, अरे यार ये लाइट बंद हो जाती है, हाँ बहुत बड़ा डेटाबेस है, ठीक है। वहाँ पे से हम हमारे पे आ रहा है बहुत सारा डेटा, तो उसमें से हमने बैचेस बनाए, जैसे थर्टी टू, थर्टी टू का बैच मतलब कि पहले बत्तीस इमेज आएगी, कि थर्टी टू इमेज आई स्टैगिंग एरिया में, अब इस उन 32 इमेज को ट्रांसफॉर्म करेंगे जैसा हमें चाहिए। फिर हम पे डेटा हो गया प्रोसेस्ड अच्छे से, वो आएगा डेटा वेयर हाउस में। अब हम वो प्रोसेस डेटा को डेटा वेयर हाउस में तब तक रखें जब तक हमें एनालिटिकल या मॉडलिंग के लिए डेटा आगे कोई माँगता नहीं, तो हम सीधे वहाँ से उठा के दे देंगे। अब ये फास्ट है क्योंकि हम सीधे वहाँ से उठा के दे रहे हैं, डेटा वेयर हाउस से उठा के एनालिसिस वाले को दे रहे हैं, तो बहुत फास्ट है। पर इसमें हमें डेटा चाहिए छोटा। अगर तुम सो, खुद सोचो, एक दो लाख या एक दो करोड़ तुम डेटा सेट लिया है, अब वो बत्तीस बत्तीस करके स्टैगिंग एरिया में ट्रांसफॉर्म कर रहा है, कितना टाइम लग जाएगा? तो ये तो बहुत टाइम लग जाएगा। तो कॉम्प्लेक्स डेटा होगा चलेगा, पर बड़ा डेटा सेट नहीं होगा ETL प्रोसेस के लिए, ठीक है। अगला पॉइंट ELT। सेकंड चीज है ELT। इस मेथड में हम एक्सट्रैक्ट करेंगे, लोड करेंगे, फिर ट्रांसफॉर्म करेंगे। ये होता है जब तुम्हारा डेटा होता है बड़ा और तुम्हें टाइम होता है कम, तो इसमें क्या करते हैं, हम सीधे एक्सट्रैक्ट करते हैं बड़ी बहुत सारी जगहों से डेटा और डेटा वेयरहाउस में स्टोर कर देते हैं। बस यही करते हैं, एक्सट्रैक्ट करके लोड कर देते हैं। अब ट्रांसफॉर्म कहाँ गया? जब हमें एनालिसिस करना होगा ना, तो हम डेटा वेयर हाउस में ही उसको ट्रांसफॉर्म करेंगे, लाइक वहाँ पे ट्रांसफॉर्म हो रहा होगा, या, या जो एनालाइज करेगा बंदा तो एनालिसिस से पहले ट्रांसफॉर्म करेगा डेटा वेयर हाउस से आते हुए, डेटा वेयर हाउस से पहले ट्रांसफॉर्म होगा, फिर जाएगा एनालिसिस के लिए। ये वहाँ टाइम बढ़ाएगा, ठीक है, कि बत्तीस का सेट आया, लोड हो गया, डेटा वेयर हाउस में सारा डेटा एक साथ लोड हो गया कि डेटा तो लोड कर ही लो, फिर एक पाइपलाइन बना दी कि हाँ अब वेयर हाउस से लोड ट्रांसफॉर्म होके जाएगा, आगे जा जाएगा। तो ये है, इसमें लोडिंग क्विकर होती है, पर ऑफ कोर्स टाइम इसमें भी ज़्यादा लग रहा है। अब टाइम दोनों में ज़्यादा लग रहा है। अब टाइम क्यों ज़्यादा लग रहा है? क्योंकि हम बैच बना रहे हैं कि लाइक पहले पहला डब्बा लेके गया, फिर दूसरा डब्बा लेके गया, फिर तीसरा डब्बा लेके गया, फिर चौथा डब्बा लेके गया। अब इसका क्या है कि बिजली चला दो, बिजली मतलब चलती रहती है ना बिजली बिना रुके, तो डब्बे वाला मेथड हटा के बिजली चला दो, मतलब स्ट्रीम कर दो। Data streaming definition में ये लिखा है कि Data Streaming एक तरीका होता है जिसमें हम डेटा को integration में मतलब इंटीग्रेट करते हैं एक कंटिन्यूस फॉर्म में, बिना डब्बे डब्बे वाले फॉर्म में। डेट इसमें ये होता है कि पहले सोर्स से आया, तीन स्टेप्स होते हैं, लैंड, असेंबल, प्रोविजन, ठीक है। सोर्स से आया लैंड में, लैंड से आएगा असेंबल में, असेंबल से आएगा प्रोविजन में, प्रोविजन से आएगा कंज्यूमर के पास, मतलब एनालाइज करेगा या मॉडल करेगा। अब ये तीनों चीजें क्या होती है, ठीक है। पहला आता है लाइक, हाँ पहला आता है लैंड, ठीक है। लैंड क्या करता है, लैंड में क्या करेगा कि डेटा आएगा, लाइक जो एक्सट्रैक्ट करता था कि डेटा वहाँ पे आ रहा है अलग अलग जगहों से, उस तो रखा है उसको और उसको डेटा क्लीन करके रखा है, ठीक है, प्री प्रोसेसिंग के लिए थोड़ी बहुत ही। फिर आएगा असेंबल में, असेंबल करता है क्या क्या, सारे डेटा को जोड़ के एक बड़ा डेटा बनाएगा वो जो डेटा लोड लैंड में पड़ा हुआ था उसको ट्रांसफॉर्म करेगा, मतलब किस चीज़ में चाहिए, और उसमें थोड़ा सा एक्स्ट्रा डेटा डाल देंगे हम। ऑल्दो ये मोस्टली दो स्टेप होता है एग्रीगेशन ट्रांसफॉर्मेशन, कुछ कुछ लोग एनरिचमेंट भी यूज करते हैं, कंपनी से कंपनी डिपेंड करता है, मेनली एग्रीगेशन ट्रांसफॉर्मेशन होता है, ठीक है। तो एग्रीगेट करेंगे और ट्रांसफॉर्म बनाएँगे, ट्रांसफॉर्म करेंगे असेंबल में। फिर आएगा प्रोविजन में, प्रोविजन में क्या करेंगे कि जो डेटा ट्रांसफॉर्म होके आ गया उसको स्टोर करेंगे और एक्सेसिबल बनाएँगे, डिलीवरेबल बनाएँगे। ये लाइक एपीआई बना दी या पार्ट बना दिया, कि ऐसे तो है नहीं ना कि डेटा प्रोविजन में रखा है उठा के कोई बंदा उठा के लेके जाएगा, नहीं, एपीआई के थ्रू चला जाएगा। तो इस लाइक एपीआई रियल टाइम करती है तो लाइक सीधे डेटा आया, लैंड करा, असेंबल हुआ, प्रोविजन में इस लाइक रेडी हो गया जाने के लिए, चला गया स्ट्रीम शू बिजली की तरह। अगला है हमारा चौथा Application Integration. इसमें क्या होता है कि इस लाइक कि सोचो आप एक कंपनी में काम कर रहे हो, ठीक है, और तुम्हारा एचआर है वो डेटा देख रहा है तुम्हारा कि अच्छा तुम, उसने लिखा कि ये रवि है, ये दस लाख रुपए महीना कमाता है और ये हमारे अ, क्या बोलते हैं मैनेजमेंट मैनेजमेंट डायरेक्टर है हमारा, एमडी है, ठीक है। अब तुम्हारा फाइनेंस मिनिस्टर, फाइनेंस मिनिस्टर कह रहा हूँ मैं यार, सीतारमन, बजट बिगाड़ रखा है उसने, हाँ छोड़ो जो भी है, <laughs> पॉलिटिक्स असाइड, तुम्हारा जो फाइनेंस डिपार्टमेंट है कंपनी का, ठीक है, तो कंपनी का फाइनेंस जो डिपार्टमेंट है तुम्हारा, वो चेक कर रहा है कि रवि कितना कमाता है और उसके पास आ रहा है कि भाई पाँच लाख कमा रहा है, अभी तो दिक्कत हो गई। और ये गलत कैसे हुआ कि एचआर ने डाला जस्ट अभी अपडेट किया कि वो दस लाख कमा रहा है, पहले वो पाँच लाख ही कमा रहा था, उसकी सैलरी जस्ट अभी प्रमोशन हुआ है, पहले वो एमडी नहीं था, पहले वो एक मैनेजर था, उसको एमडी बना दिया, लाइक एमबीए करके आया हुआ, जो करके आया हुआ, तो जो भी है, तो वहाँ पे उसने दस लाख कर दिया, पर इसका तो पाँच लाख के रह गया, तो ये हो गई दिक्कत। तो यहाँ आता है हमारा Application Integration, जैसे स्टेप है, तो यहाँ पे Application Integration में क्या होता है कि अगर एक बंदा एक एप्लीकेशन यूज कर रहा है, दूसरा चाहे सेम एप्लीकेशन यूज कर रहा है, दूसरा एप्लीकेशन यूज कर रहा है, पर डेटा सेम है। लाइक जैसे बी आई टूल है, तो वेबसाइट्स में भी डेटा वहाँ से जा रहा है, ठीक है, सीआरएम सिस्टम से आ रहा है, मार्केटिंग वालों से आ रहा है, एनालाइज करके आ रहा है, प्रोजेक्ट प्रेजेंटेशन और प्रोजेक्ट मैनेजमेंट के आ रहा है, ठीक है, वही लाइव वो जो चैट बॉट्स बना रखे हैं उस उसमें डेटा बीआई टूल से जा रहा है। तो ठीक है, ये सब कुछ हो रहा है, सारा एक ही डेटा है, अलग अलग जगह यूज हो रहा है। कि ऑफ कोर्स वेबसाइट में वही डालूँगा मैं जो चैट बॉट में डालना है, ठीक है, ईमेल भी वही भेजूँगा जो मैं, मुझे डेटा भेजना है, वही चीज वही चीज़ आएगी जो मेरे मैनेजर वगैरह उनसे आएगी, सारा डेटा सेम आ रहा है। अब मुझे चाहिए हर जगह से एक कंसिस्टेंट डेटा हो। तो यहाँ data integration एपीआई टूल्स को यूज करके, एपीआईज को यूज करके क्या करता है कि सेम अगर मैंने ए ने डेटा चेंज करा तो बी के पास भी चेंज होगा, चाहे वो कोई भी एप्लीकेशन यूज कर रहा है चाहे कुछ भी यूज कर रहा है, उसने किसी भी एप्लीकेशन में डेटा चेंज किया तो बी पे भी एप्लीकेशन किस कोई भी एप्लीकेशन यूज करे डेटा चेंज होगा डेटा सोर्स में, ठीक है। तो तो ये बात समझ में आई, एप्लीकेशन क्या करता है, इंटीग्रेशन। अब आता है Data Virtualization. तुमने Data Streaming समझा कि कि सीधे सीधे डेटा आया, सारा काम हुआ और डेटा गया, ये बिल्कुल सेम है, बस इसमें हम वर्चुअलाइजेशन प्लेटफॉर्म यूज करते हैं। उस वो क्या करता है, वो ऐसा नहीं है कि उस जो Data Streaming कर रहा है, लाइक खोलता हूँ मैं, इसमें क्या कर रहा है, डेटा आया, लैंड करा, असेंबल हुआ, प्रोविजन किया, चला गया, फिर डेटा आया, फिर लैंड हुआ, असेंबल हुआ, प्रोविजन के। यहाँ पे ऐसा नहीं होता। यहाँ पे क्या कहता है कि भैया तुम मुझसे पूछो, मैं हूँ नवाब, अब तुम मुझसे पूछो कि डेटा चाहिए, मतलब मैंने बोला कि भैया मुझको ला के दे दो, पिछले साल मैंने कितनी सेल्स करी उसका डेटा। तो यार ठीक है जनाब, मैं जाता हूँ, वो वेयर हाउस जाएगा, डेटा उठाएगा, तुम्हें ला के दे देगा। फिर मैंने कहा हाँ मैंने काम कर लिया, इस डेटा में ये अपडेट करके डाल दो वेयर हाउस में। तो कहेगा ठीक है जनाब, जाएगा वेयर हाउस में अपडेट करेगा और डाल देगा। तो हम इसमें आगे बढ़ने से पहले एक बार सबको गो थ्रू करेंगे, लाइक जल्दी जल्दी, कि डेटा आया, ETL में एक्सट्रैक्ट हुआ, ट्रांसफॉर्म हुआ, लोड हुआ, ठीक है। ELT में एक्सट्रैक्ट हुआ, लोड हुआ, ट्रांसफॉर्म हुआ। स्ट्रीमिंग में क्या हुआ, इसमें डेटा आ रहा है, एकदम से लोड हो गया, फिर एकदम से ट्रांसफॉर्म हो गया, ट्रांसफॉर्म में क्या कहते हैं हम उसको, क्या कहते हैं क्या कहते हैं क्या कहते हैं असेंबल हो गया, फिर हमारे प्रोविजन में उस, उसने डिलीवरेबल बना दिया कि वो आगे जा पाए, और फिर वो एनालाइज के चला गया। Application integration, इसमें क्या करेंगे कि अलग अलग एप्लीकेशन से में से डेटा आया, डेटा एक स्टोर में कलेक्ट हुआ, उस डे में अपडेट हुआ, फिर वापस उन सारे एप्लीकेशन में वापस चला गया कि यहाँ पर हाँ इसमें डेटा अपडेट हो गया, फिर वो एनालिसिस या आपने जो जो काम करना है कर लिया। वर्चुअलाइजेशन में सेम स्ट्रीमिंग वाला, बस मालिक और नौकर वाला, ठीक है, कि मांगोगे तो बताऊँगा वरना नहीं दूँगा।
अब आते हैं चैलेंजेस, ठीक है। चैलेंजेस क्या है? चैलेंजेस है कि डेटा की क्वालिटी को मेंटेन करना पड़ता है, सारा डेटा अच्छे से प्रोसेस होके क्लीन होके आए, वरना दिक्कत आएगी। डेटा का इंटीग्रिटी अच्छी होनी चाहिए, ऐसा नहीं है कि एक की, की चार आंसर्स है, डुप्लीकेसी नहीं होनी चाहिए, और क्या बोलते हैं सिक्योरिटी ब्रीच नहीं होना चाहिए कि मेरे पे किसी क्लाइंट का डेटा आ रहा है Application Integration में और वो ऐसी औरों के पास चला गया तो लाइक प्राइवेसी सिक्योरिटी का मैटर हो जाएगा, तुम्हारी कंपनी बंद हो जाएगी, केसेस हो जाएँगे, तो ये नहीं होना चाहिए, ठीक है। रियल टाइम में इंटीग्रेट करने के लिए तुम्हें लाइक एक साथ होना चाहिए, जैसे ई में Application Integration में होना था। रिसोर्सेज तुम्हारे पे अच्छे होने चाहिए, कॉस्ट भी लगेगी, जीपी लोगे सीपी लोगे बड़े प्रोजेक्ट्स के लिए, और स्केलेबल होना चाहिए। स्केलेबल का मतलब है कि अगर आज सौ बंदों को मैं सर्विस प्रोवाइड कर रहा हूँ तो कल को हज़ार आएगी तो मेरे पे होना चाहिए कि मैं हज़ार बंदों को भी सेम सर्विस दे सकूँ। तो ये सब कुछ था Data Integration और चैलेंजेस पे। मुझे पता ही है थ्योरी थ्योरी हो गई और तुम पक भी गए होगे, पर क्या करूँ यार, डेटा साइंस में जब playlist बनाई तो सब टच करना पड़ता है। Data Integration में तुम्हारे यूनिवर्सिटी एग्जाम में इससे ज़्यादा आएगा नहीं, और ना कि इंटरव्यू में भी इतना ही पूछेंगे, ज़्यादा पूछते नहीं है क्योंकि वो इंटर्नशिप करने वाले हो तुम मेनली, और वो सिखा देते हैं ज़्यादातर सब, ठीक है। इतना ही पूछेंगे, ज़्यादा टेक्निकल वो सारा कोडिंग राउंड में हो जाएगा तुम्हारा, ठीक है। Integration में कोई कोडिंग नहीं होती। तो it was all about integration. अब अगली वीडियो में हम पढ़ेंगे ट्रांसफॉर्मेशन क्या होता है, उसकी हमारी तीन या चार वीडियो आएगी, क्योंकि ट्रांसफॉर्मेशन बहुत बड़ा टॉपिक है, उसमें हम एक एक चीज़ को कोड करके देखेंगे। तो तब तक के लिए देखते रहो मेरा चैनल, और अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो नहीं हो तो सब्सक्राइब कर दो, पुराने भी हो तो अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दो, और अपने दोस्त का शेयर करके करवा दो यार। मोनेटाइज भी ऑन नहीं हो अभी तक, बहुत टाइम हो गया अब तो चैनल बने हुए को, बहुत वीडियोस डल चुकी है, तो जल्दी जल्दी यार किस घंटे क्या कर रहे हो, कर, करवा दो। चलो बाय।